दुनिया में भारत एक आस्था का केंदर है यहाँ पर कई चमतकारी और रहसे में मंदिर है इन में ऐसे कई मंदिर है दिन के रहसे को आज तक विज्ञानिक भी नहीं सुल जा पाए है ऐसा एक भागवान श्री कृष्ण का मंदिर है जो दक्षिनी भारत राज्य कैरल के थिरुवर्व में स्तित है माना जाता है कि यह प्रसेद मंदिर करीब पंदरा सो साल पुराना है आए जानते है इस मंदिर के रहसे के बारे में इस मंदिर में भागवान श्री कृष्ण के क छोड़ कर चले गए थे क्यूंकि यहां के मच्छवारों ने मुर्ती को यही छोड़ने का अन्रोद किया था मच्छवारों ने भगवान श्री कृष्णी की ग्राम देवता के रूप में पूजा करने शुरू कर दी हाला की मच्छवारे एक बार संकट से गिर गए तो एक जो पर अटक गई लाग कोशिशों के बाद भी वे नाव आगे नहीं बढ़ पाई तो उनके मन में सवाल उठा कि ऐसा क्यों हो रहा है उनकी नाव आगे क्यों नहीं बढ़ रही है इसके बाद उन्होंने पानी में नीचे डुपकी लगा कर देखा तो वहां एक मूर्ती जाने की कोशिश की लेकिन वहाई चिपक गई इसके बाद भी मूर्ती स्थापित कर दी गई इस मूर्ती से भघवान कृष्ण का भाव उस समय का है जब उन्होंने कंश को माना था जब उन्होंने बहुत भूग लगी थी इस मानेते की वज़ता है मानता ये है कि हाँ प्रसित भगवान के विग्रे को भूग प्रदाश नहीं होती है जिसकी वज़े से उनको भोग की विशेश विवस्ता की गई है भगवान को दिन में दस बार भोग लगाया जाता है अगर भोग नहीं लगाया जाता तो उनका शरीष सूख जाता है ये भी मानता है कि प्लेट में से थोड़ा थोड़ा करके चड़ाया गया प्रसाद गायब हो जाता है ये प्रसाद भगवान शरी कृष्ण खुद ही खाते है अभी लेंगे एक छोड़ा सा ब्रेक और ब्रेक के वाद आपको बताएंगे किस मंदिर को ग्रहन काल में क्यों नहीं बन किया जाता भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक वर्ल्ड क्लास मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल महावीर इंकलेव पालम डाबडी रोड पर स्थित सौथ वेस्ट दिल्ली का एक मात्र मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और हेल्पिंग स्टाफ डॉक्टर सी एम भगत द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्रात्मिक्ता है वो भी अफोर्डिबुल रेट्स में ब्रेक की बाद आपका स्वागत है पहले इस मंदिर को आम मंदिरों की तरह ग्रहन काल में बंद कर दिया जाता था लेकिन एक बार जो हुआ उसे देखकर सभी लोग हैरान रहे गए ग्रहन खतम होते होते उनकी मुर्थी सूख जाती है कमर की पट्टी भी खिसक कर नीचे चली जाती है इस बात की जानकारी आदिशंकर अचारे को हुई तो वे खुद स्थिति को देखने और समझने के लिए वहां पहुँचे सचाई जानकर वह भी आजचारे चक्रित हो गए इसके बाद उन्होंने कहा कि ग्रहन काल में भी मंदिर खुला रहना चाहिए और भग हुजारे को ताले की चाबी के साथी कुल हारी से कहा गया है कि अगर खुलने में समय लगे तो वे कुलहारी से कोड़ दे लेकिन भगवान को भोग लगने में देरी ना हो इसक लावा भगवान का दब अविशेक किया जाता है तो विग्रे का पहला सिर्GH और पुरा शरीर तूप जाता है क्योंकि अभिशेक में समय लगता है और उस समय भोग नहीं लगाया जा सकता उस घटना को देखकर लोगों को आश्चर्य होता है इस खबर में फिलाल इतना ही देशोदुनी की तमाम खबरों को भी बने रेमार साथ और देखते रहें इंडिया टाइम टैनी समस्कार खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन